हेलो दोस्तों, मैं राजकुमारी, मेरे राज टेस्ट गार्डन में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको गिलकी पर 3G कटिंग करना का वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहले दोस्तों पौधे की बात की जाए, पौधे का, गिलकी का पौधा कम से कम 40 दिन का होना चाहिए और इसकी जो लंबाई होनी चाहिए वो आधा मीटर होना चाहिए, जैसे 30 सेंटीमीटर से भी ऊंचा होना चाहिए। और जितने इसके सात से आठ जो पत्ते होते हैं उन सब पत्तों को हटा देना है। हटाने के बाद में दोस्तों जो इसकी साइड की जो ब्रांचें निकलती है इनको इस प्रकार से हटा देना है। इनको हटाने का कारण यह है दोस्तों कि साइड से जो ब्रांच निकलेगी उससे आगे की ग्रोथ नहीं होगी। तो दोस्तों ये 3G कटिंग क्यों की जाती है? तो दोस्तों 3G कटिंग दो इसलिए की जाती है क्योंकि जो इसकी जो ये मेन ब्रांच होती है इसमें मेल फ्लावर ही ज़्यादा आते हैं, इसलिए 3G कटिंग की जाती है। तो इसकी जो पहली वाली कटिंग है दोस्तों, मैंने यहाँ से इसको कट कर दिया, कट कर दिया था। तो ये दो ब्रांच इसकी ये निकल चुकी है। दो ब्रांच ऐसे वन फ़र्स्ट जो ब्रांच काटी थी उसमें से ये दो ग्रोथ और ये वाली ग्रोथ हो चुकी है, ज़्यादा ब्रांचें निकल चुकी है। अब इसमें भी अपन इस पे दो, ये टू जी बी कटिंग बोलते हैं, तो इस प्रकार ये टू जी बी कटिंग हो चुकी है। और इसके बाद में दोस्तों देखो कितने अच्छे से फूल आए हैं और ये गिलकी भी बन चुकी है दोस्तों, ये को देखो 2G कटिंग के बाद में, और अच्छे से देखो कितने अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। और दोस्तों आप इसको इसको लंबा ले जाना चाहते हो जितना आप लंबा ले जा सकते हो, और इस प्रकार ये मैं इतना ही रखना चाहती हूँ तो मैं इसको यहाँ से इसको कट कर दिया है। दोस्तों गिलकी ऐसी सब्जी है जो इसके लिए बड़े स्पेस की ज़रूरत पड़ती है और बड़े स्पेस की मैं इसके लिए तो दोस्तों इसके लिए मैंने गिलकी के लिए एक ये कैरेट लिए, इसमें मैंने अच्छे से मिट्टी तैयार करके भर के लिए दोस्तों, और आराम से इसको इसमें मैंने दो बेल लगाई है ये। और दोस्तों इसकी खाद की बात की जाए तो इसमें गोबर की खाद, वर्मी कंपोज और सरसों की खली हफ्ते में एक बार ज़रूर डालना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इससे फल फूल अधिक मात्रा में आते हैं और इससे बेल की ग्रोथ भी बहुत अच्छे से होती है। तो दोस्तों इस बे, इस बेल को मैंने जून में लगाई थी गिलकी की, और देखो ये डेढ़ महीने के अंदर मात्र 3G कटिंग से ये गिलकी का फल आ चुका है और कितना जल्दी से फ्रूटिंग हो गई है दोस्तों। तो कितनी सारी इसमें फूल आ गए हैं। और दोस्तों, अगर आप भी गिलकी लगाना चाहते हो तो अभी बारिश का मौसम है, ये जुलाई का महीना चल रहा है, अभी भी आप आराम से लगा सकते हो और ये इजी टू ग्रो हो जाती है। और और गिलकी की बात की जाए तो दोस्तों, बहुत पौष्टिक सब्ज़ी है और बहुत स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है। अगर मेरा वीडियो आज आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इससे आगे का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। Thank you.